पहईवान मानते हैं और कहते मैं मास्क नहीं पहनूगा यह नियम पालम नहीं करूंगा अध्याइट अब आप लोगों कैसा लगता है तो जैसे अब आपने बोला कि जब लोग मास्क नहीं डालते हैं को विड गाइड लाइन्स को फॉलो नहीं करते तो बहुत इस टैंक पर दिसपॉइंटिंग लगता है क्योंकि जो हमारी सरकार है उसने तनी अवेरनेस क्रियेट की है इस पेंडमिक को लेकर नाशनल ओर्कनाइजेशन वो बहुत अवेरनेस क्रियेट कर रही है बट स्टिल जब लोग नहीं समझते इस बात को तब बहुत बुरा लगता है और मैं आपको आपके सथ शेयर करना चाहूंगे कि हमने और हमारे लोकालिटी में कुछ बच्चों ने तो हमने एक अवेरनेस ड्राइव कुछ महीने पहले चलाई थी जब अनलॉक हुआ था यह आप लोगों ने आपका जो जानता हूं जब बच्चे होते हैं तो उनके दिमाग में परिवार में आगे के आगे का यहीं चलता रहता है आप पर्सों तक तो एक तारीच सुवे तक तो इस मूड में थे हैं कि आज यह पढ़ूंगे कल यह पढ़ेंगे चार बज़े उठेंगे यह करेंगे वो कि सब सोचा होगा कई टाइम पर बनाया होगा अच्छानक सब चला गया एक वेक्यूम आ गया उस वेक्यूम को करें अपने अपने अपना इक्जाम वारियोस के वारे में आपने बताया था तो मैं बस एक चीज़ कहना चाहूँगे, इधर सभी से कि मैं दस्वी गक्षा में थी, जब मेरी दस्वी की परिक्षा होने वाली थी, और मैं ट्रैवल कर रही थी, कलकत्य से यहां आ रही थी, और एपोर्ट में मेरे को आपके बुक दिखी, तो मैंने तोरंटी उसे खरीद लिया था और मेरी दस्वी की परिक्षा होने वाली थी, मेरे मेरे खुद का एक्स्पीरिंस था, तो मैंने एक महिने तक रोज उस बुक को पढ़ा था, और इस बार मेरे को, मैं बतलब आपने बुक के शुरुआत इसी चीज से कही थी कि आपने जो योगा के मंतर से एंड की थी, तो से ये दो चीजे जो थे वो मन में लगातार थी कि माना बजिस्थिते अच्छी नहीं थी सब कुछ साथ, बट ये जो भावना से हमने एक्जाम की जो प्रिपरेशन की मैंने बारवी में जिस तरीके से की, सर आपी को प्रिक्षा मेरा जिंदगी का अंतिम परिक्षा नहीं है, सर आगे तो बहुत परिक्षा आप नहीं है, अब हमारा आरोग की जड़को बचा के रखना है और आगे आने वाला परिक्षा को सामना करना है, सर अच्छा अबीच एक्जाम से प्रियों हो गए, तब मन में क्या आप, आईपील देखने में टाइम के लगाएंगे, या चैंपिन सी फाइनल को देखेंगे, या और अबमारी में उलेंपिक शुरू होने वाला है, उस और अलेंपिक के लिए मन लगेगा, फारत से उलेंपिक में कौन लोग जा रहें, उनका बैग्राउंड की है, उसमें मन लगेगा की फिर 21 तारीक को योगा दिवस हैं, तो उसमें मन लगेगा? सब चीज़ों में लग रहा है यह चस्मा वाली बेटी कुछ बोलना चाहती है कमसे मोगा नहीं बुलना है उसको सब पहले तो बहुत जादा खुशी हुई कि फाइनली अब एक स्ट्रेस कम हुआ कि अब हमें पता है कि हमें से हमारे कॉंपटिटिव एक्जाम के लिए पढ़ना है पहले होता था कि बोर्ट की तयारी करते फिर हम कॉंपटिटिव एक्जाम की तयारी करते अब ऐसा हो गया है हमारे पास इतना जादा टाइम हो गया है कि हम बहुत अच्छे से हमारे कॉंपटिटिव एक्जाम की तयारी कर सकते तो सर मतलब मैं बहुत आभार प्रकट करती हुआ तो दिमाग से एक्जाब जाता रही है हाँ सर आप गर में है तो आपके ममी पपा सुनते होंगे सारा अभी कि येस सर कहां है दिखाओ तो आपको क्या लगा बेटी अपको मुख तो हो गई तो सर अच्छा डिसीजन है क्योंकि पूरे देश में बहुत ज़्यादा इस्तिती खराब है और इन पच्चों के उपर से तनाव खतम हो गया और आगे के लिए ये अपने केरियर के लिए तैयारी कर सकते हैं हमें अच्छा लगा चलिए मुझे अच्छा लगा आपने बहुत उसको पॉजिटिव लिया है हां और बच्चे कुछ कहना चाहते हैं नमस्कार सर नमस्कार सर नमस्कार सर मैं अभीराम के बेंगलोर से हूं सर कि वेकिने विद्याला मलेशना में बेंगलोर से नहीं सर मैं आपका बहुत बढ़ बढ़े में बहुत अच्छा था सब्सक्राइब बहुत अच्छा था से चुक्कि सरसलामत तो पगडी हजार तो बराबर है लेकिन सरकार मतलब आप यह तो नहीं कर रहे हैं कि दिमागी सलामत कि पूरा फिजिकल पॉलिक होते हैं फिजिकल फिजिकल फिटनेस के लिए स्वैम कितना समय देते हो और क्या करते हैं हर दिन सुबह उठके 30 मिनिट योगा करता हूं योगा और एक्सरेस करता हूं मैं और मेरा बाई दोनों साथ में करते हैं आपके गरवाले सुन रहे हैं देखिए फिर पकड़े जाओगे नई सेर मैं उसो पूछ रूगा करता हूं और मैं हर दिन अपने मैंड को प्रिश्ट करने के लिए मैं तबला बाजाता हूं अच्छा सो उसे मेरा मेरा मैंड प्रिश्राइब आए तो मुजिक आपके परिबार का है स्वभाव में हैं सबके इसलिए घर में संगीत का मतावर है और जिससे अभी तक मुझे बात करने का मोका नहीं मिला है उनको अब मोका दूंगा अभी एक प्रिश्राइब लगाया है वो मेरे सामने हैं वो कुछ बताना चाहती है मेरा नाम कशिश नेगी है मैं मरे टीवी पब्लिक स्कूल सोलन हिमाचर प्रिदेश से हूँ सर मैं आपसे सब यह कहना चाहूंगी कि मैंने कभी सोचा नहीं था कि मतलब आप सहसे मुलाकात होगी और सर आपको एक थैंक्स बोलना चाहूंगी कि आपने जो भी डिसीजन लिया वो एक्तम सही लिया है क्योंकि हम डेड़ साल हो गया था में प्लस्टू के बच्चों को की वो की सिर्फ प्लस्टू में ही थे मतलब उनकी जिंदगी रुख सी गई थी कुछ डेवलाक्मेंट भी नी ओरी थी और कुछ रिटार्डेशन भी नी ओरी थी तो सर जो आपनी डिसीजन लिया उससे मैं बहुत खुश हूँ और से आपको थैंक्स बुलना चाहूंगी सर थैंक्यू धन्यवाद धन्यवाद जिस बतीन उगली उठाई है जर बताईए बटा नमस्तार सर मैं दिल्वी पब्लिक स्कूल जैपूर राजिस्थान से बार्वी सक्षा के छात्रा हूं मेरा नाम जन्नत साक्षी है बार्वी बोट के परिक्षा के लिए आपने जो निन्ने लिया है मैं उसका स्वागत करती है बर्तमान परिस्थियों को देखते हुई यह निन्ने बिल्कुल सही है क्योंकि बच्चों की सुरक्षा और सेहत सर्वो परी है हमें CBSE पर अटूर्ट विश्वाद है कि वे मुल्यां के लिए तो जो भी मापदन निर्धारिक करेंगे वो हमारे ह में ही होगा मुझे पूरा विश्वास है कि हमें हमारी मेहनत का पूरा फल मिलेगा धन्यवाद सब अच्चा सब परेंट्स जितने भी हैं सारे सब आजाए स्क्रीन पे बुला लीजी आपके माता पितागर है तो कि उन सब को इच्छा होगी कि चलिए यह और मेरे लिए अच्छा है नवजवान कोई पेरे सामने लिख रहे हैं बताइए सफेज सट वाले कोई सजर्ण बोल रहे हैं तो नवगार बताते रहते हैं मोधी जी कर देंगे मोधी जी कर देंगे चलता मात कर और जैसे जैसे लोगडाउन में रहा करते तो टाड़ी भी बढ़ती थी त अच्छा है मैं मोधी जी कर पैन आई से बढ़ा के रटेंगे तो टुट थी और नाम सवान्टी अजिवाल है तर मैं केंड़ जाले नई जिंदी की थात्रा हूं जेवी तर मैं कहना काऊंगी एक्जाम्स जब कैंसिल हो गया है हमें इतना एक्स्टरा समय मिलाया है मैं उसक आप लोग ऐसा डिजिए कागेज में नंबर लिख करके बैठिये ता कि मैं बोलूँगा ये नंबर तो वो नंबर मैं तुरंट बुलाऊंगा तकि वरना क्या हो रहा है कि मुझे आपका नाम तो पता नहीं को परिशाम कर रहा हूं अब जो भी डिशिशन लेंगे बचों के हिट में ही होगा होगा इसलिए बहुत ज़ोवे करेंगे हम आपके साथ है तो मैं साथ रहेंगे एक नंबर नंबर बन आपका डिसीजन बहुत ही बढ़िया था हमारे बच्चों के लिए मैंने मैंने अभी सब कहां कि आप इस नेड़े से बाहर जाएए एक जाम से बाहर निकलिए कुछ और बाते कर सकते हैं क्या बिलकुल सर बिलकुल और और अच्छी बाते करें तो शारु खान को मिलने से इ क्यों और ये बहुत अच्छा था सर यू आप अभी जो हम अपने बच्चों के लिए आने वाला टाइम देखेंगे तो इसमें यही चाहेंगे कि यही समय का सदू करें और अच्छे से आगे जाके अपना करियर मनाएं 26 देखेंगे जाने का मन होता है तो साइक्लिंग करते हूं सबसे वहले चीज जो मैंने रिजाल्ट आने के बाद की थी वह मारा बजे तक सोई थी तो तो उस दिन मैं बारा बजे तक सोई तो यह बढ़ीया सर मेरा नाम चित्रका तेप्र है मैं नाशन मार्ण स्कॉल पॉंड़ तो तमिलनाडू से हूँ सर सर मुझे पता था कि SI कुछ बोट का कैंसल होने वाला था तो लेक्म बीच में तो पहले तापके परिवार को मेरा बना कम तो आप एस्ट्रोलोजी पढ़ते हैं ये सर ट्वैल्थ में ये स्ट्रोलोजी जानते हैं हाँ सर तो ये कैसे पता चला कि होड़े वाला है सर वैसे अनुमा लगा लिया था और अच्छा डिसिशन था सर कैंसल इकने से ज़्यादा कैंसल पनने तो आराम से खतम हो जाएगा सर पामिली के साथ अच्छा टाइम स्पेंड होगे लॉक्डाउन की वज़े से ओ तो हपते बर में सर घर वाले नाराज हो जाएगी देख रहा तुम ये नहीं कर दो तुम जल्दी उड़ते रही हो चलो नालो टाइम हो गया अब देखिए डार्ट वज़े वाली है अब नमस्ते सर नमस्ते जी नमस्ते मैं नमस्ते रहे हैं मैं देख भी मॉड़को जर्ट वेस्ट वेंगों से हूँ जैसे कि आपके आपके आप समय पर बहुत सारा टाइम है तो लॉक्डाउन में मैंने दोस्ते एक यूट्यूब चानल साथ किया था अरे वाल उसके भी फोकस कर सकते हैं हां और उसके नाम है यूट्यूब जैनल का क्या नाम है समन्ना शर्मी ली अरे वाल तो उसके हम लोग अलग अलग टाइसे वीडियो डालते हैं एक हमने छोटी सी पोईट्री करी थी उसके भी वीडियो डाला है एक शौट फिल्म है वो भी डाला है 21 हां बता बता नमस्ते चलिए फिर जे गौहाती आं गया है सर आईए ना फ्लीज आईए सर आपसे मतलब मिलने का मुटा मेला तो उससे बढ़िया क्या हो जाए सर मेरी दादी जी और मेरे पापा की साथ नमस्कार सर हां सर अलमतलम ठीक वर्यमच करते हैँ यद्य करेत लिए नामस्ते ये था फिल्म नेटा विरव जटा pastor यर्ममट मेरे बता नमस्कार तो कुछ भी किया है मारे विधन कर्याव मारे पार जटाए अच्छा तुम आज़ी जी को सारी राज़्रीती का पता है राज़्रीती नियूस सारी अप्डेटर रहती है अच्छा आज़ादी के इस बार 75 वर्ष है कि आज़ादी के 75 साल हो रहें क्या आप लोग आज़ादी के जंग में आप जिस जिले में रहें वहां क्या घटना हुई थी आज़ादी के समय क्या हुआ था उस पर एक बड़ा अच्छा ऐसे लिख सकते हैं क्या तो रिसर्ट करेंगे तो बिल्कुल लिख सकते हैं येस सर पकाँ येस सर चलिए बढ़िया येस सर मैं आपकी बड़ी फैन हूं सर थैंक यू सर आप में जो डिसीजन लिया है वो बहुत अच्छा डिसीजन सर हमें लगा आपने मनला सब बच्चों के बारे में सोचा ये अब आपको फोलो करना पड़ेगा अब मैं कुछ कहना चाहता हूं सर अच्छ बढ़िये अब करना चाहते हैं सर उनका बहुत सोचा होता है सर इसमें करप्या करके सर कुछ ऐसी नीती बनाए कि उन्हों को सम्मान मिलें जिससे उनको उनकी इमानारी को देखते को बच्चे अमसरण करें दूसरे अमसरण करें नीती तो बनती है सब बिलकर के बाता हम बनाएंगे तो जुरूर बनेगा जी सब अच्छा हो सकते हैं थर्टी बन जैहिन सर जैहिन सर जैहिन हाँ बताई बीटा क्या कहना चाहते हो जी सर मेरा नाम अर्णी साबले है मैं एन्यवेसिंट स्कूल इंदॉर से हूँ अपका इंदॉर किस बात के लिए मश्चूर है इंदॉर के जिस प्रकार से कमाल किया है स्वच्छता को लेकर के यह वाकई सब दो चर्चा है इसकी कि यह यह नंबर पुरा दिता नहीं पेठा तुम्हारा नंबर पांच है क्या थिश्य ओंट्री जी अधि पहले पांच नंबर जे मैं बात कर रहा हूं ये बैंगलूरू तबला वादा तुम्हारा बहुत हो गया बार बार तुम पर पांच नंबर पांच नंबर तुम्हारी आवाद नहीं आ रही है इमाचल में कहां थे बेटा है समंडी ये सर मेरी बादा के बहुत बड़े फैन है नबस्ते जी नबस्कार जी नबस्कार जी तो अपना गाउं कहां पड़ता है ये नबस्कार जी मंडी के पास है मंडी से रजीक है आठ नो किलोमेटर अच्छा की की तरफ और ठीक है मैं ठीक हूँ पहलो तो मुझे आपके यहां से सेबु बड़ी सेबु बड़ी खाने को मिलती थी चलिए मुझे बहुत अच्छा लगा आप सबसे बात करने का मुझे मोका मिला और मेरा ये विश्वास और द्रण हुआ है कि भारत का युवा पॉजिटिव भी है और प्रेक्टिकल भी है नेगेटिव थॉट्स की जगह आप लोग हर डिफिकल्टी और चैलेंज को भी अपनी ताकत बना लेते हैं ये हमारे देश के युवाओं की एक विशेस्ता है घर में रहकर आप सब युवाओं ने जितने इनोवेशन्स किया है जितनी नई नई चीजें सीखे हैं उसने आपके अंदर एक नया सेल्फ कॉंफरेंच दिया है और मैं देख रहा है था आज मैं तो अचानक आगए आपको मालूम भी नहीं जाँ फिर भी आप एक भी बात चीद करके न आप लड़कड़ाए हैं आप बिल्कुल जैसे अपने टीचर के साथ रोज बात करते हैं अपने पैरेंट के साथ रोज बात करते हैं वैसे मेरे से कर रहे हैं यह जो अपनापन है ना यह मेरे लिए बड़ी खुशी के बात है मेरे लिए ये अनुभव बहुत आनंद डायक है कि मैं मेरे देश के इतने कोने में बटे हुए इन बच्चों के साथ इतनी सहथा से मैं बात कर पा रहा हूँ वरना तो कभी क्या होता है वो देखते ही चौक दाता रहे आप है फिर वो बात ही नहीं करता है लेकिन मैं देख रहा हूँ कि आप लोग कुछ भी भूले बिना बड़े विश्वास के साथ बात कर रहे हैं ये मेरे लिए भूत अच्छा अनुभव है साथियो आपके अनुभव जीवन में हर पड़ाव पर आपके लिए अगर कठीन से कठीन समय है उसको बार-बार याद करके रोने चिलनाने में समय बरबाद मत कीजिए कठीन समय से भी कुछ सीखा होगा वो सीख को लेकर के आगे बढ़ेंगे आपको बहुत ताकत मलेगी आज जिस भी फिल्ड में जाएंगे वहां काफी कुछ नया कर पाएंगे आपने देखा होगा कि स्कूल्स में कॉलेज में हमें टीम स्पिरिट के बार-बार कहा जाता है सिखाय जाता है युनाइटेट स्ट्रेंट के लेसंस हमें दिये जाते हैं लेकिन कोरोना की मुश्किलों के बीच हमें ये लेसंस करीब से देखने का, समझने का, जीने का, एक प्रकार से नए तरीके से अउसर मिला है, कैसे हमारे समाज में हर किसी ने एक दूसरी का हाथ थामा, कैसे देश ने एक team spirit से इतनी बड़ी challenge का सामना किया है, यह सब हमने experience किया है, पब्लिक पाटिसिपेशन और टीम वर्क के एक्स्पिरियंस मैं जो पक्का विश्वास है आपको भी एक नई ताकत देंगे साथियों कठीन से कठीन समय में भी जितना हमारे देश का अब लोगों इतिहास देखेंगे तो पता चलेगा इस बार भी मैं जब भी किसी से बात करता हूँ जैसे मैं अभी एक बेटी बता रहे हैं कि उसके परिवार के दो लोग उसने खो दी है ये छोटी चीद नहीं होती जिंदिकी में लेकिन फिर भी उसके आँखों में विश्वास जलग रहा है सब को लग रहा है ठीक है आफ़त आई है लेकिन हम विजय होकर के निकलेंगे हर हिंदुस्तान के मों से हर भारतिय के मों से यही आवाज निकल रही है है पूरी वेश्विक महामारी है पिछली शताब्दी में कभी ऐसा संकट नहीं आया है पिछली चार-पांच पिड़ी में किसे ने सुना नहीं किसे ने देखा नहीं ऐसा हम लोगों के कालखंड में आ रहा है लेकिन फिर भी हर हिंदुस्तानी के आवाज निकलेंगे नहीं हम इसको भी महात करेंगे हम इससे भी निकलेंगे और नई उर्जा के साथ देश को एक साथ मिलकर के आगे भढ़ते रहेंगे और देश को नहीं उचाईया तक ले जाएंगे और जैसा मैंने कहां पाथ जून परियावरान दिवस हैं कुछ सो कुछ किजिए एनवार्मेंट के लिए को ये पृत्वी को प्रकृति को बचाना हम सब का दाईत्र बनता है उसी प्रकार से 21 ओन व आंतर राश्ट्य योगा दिवस है और ये यह निनरने जित्रे उसा हाए कि दुनिया के सबसे अधिक देश्वे उसका समर्थन किया विएन में करीब करीब सब सब देश्वे समर्थन किया पहले कभी ऐसा हुआ नहीं था तो ये योगा दिवस में आप भी अपने परिवार में रह करके योगा को जुरूर अपनाईए योगा कीजिए और मैंने का बहुत सारे मैचीज हैं ओलेम्पिक्स हैं जानना चाहिए हमारे देश के कौन होनार खेलाड इस बार ओलेम्पिक में एक नई प्रेणा मिलती है नई काकत मिलती है और इसलिए विश्वास है कि हम सब नवजवान इस समय का मैक्सिमम सदुप्योग करेंगे इस कोरोना कालखंड में जैसे वैक्षिनेशन करना है आपके परिबार में भी कुछ लोग होंगे जो पड़े लिखे नहीं होंगे तो लोकों को मिलती ही जाएगी तो सेवा के भाव से भी जरूर किसीन किसी काम से जुड़ी है मेरी आप सब को बहुत सुब कामना है आपके माता पिता जी के आप पर आशिरवाद बने रहे हैं आपके अपने सपने लेकर के आप जीए और आपके सपनों के लिए आपके आपको गर्व होगा, ऐसा मुझे पुरा विश्वास है, मुझे बहुत अच्छा लगा, मैं अचानक आपकी बीच में गुज गया, आप हसी मजा की बाते कर रहे थे, चुटकुले सुना रहे थे, लेकिन मैंने आकर के थोड़ा दिश्व कर दिया आपको, लेकिन मुझे अच्छा लगा, मैं आपका बहुत आभारी हूँ, बहुत बहुत दनिवाद,